अखिर कार इम्रान खान ने घुटने टेखी दिये 18 से 21 दिसंबर तक कुआल अलंपुर समिट में चीफ केस्ट के तौर पर हिस्सा लेने जाने वाले पाकिस्तान के प्रिधान मंतरी ने सम्मेलन में हिस्सा लेने से इंकार कर ही दिया साओधी अरब की चंद घंटों की यात्रा ने इम्रान खान को फैसला लेने के लिए मजबूर कर दिया लेकिन कैसे आखिर ये सब हुआ कैसे जो जिस सम्मिट में जाने के लिए पाक पीम बेताब थे उन्होंने कुछी घंटों की यात्रा के बाद अपना मन बिल्कुल बदल लिया और मलेशिया के कुवालालंपुर में होने वाले सम्मिट का हिस्सा बनने से इंकार कर दिया इसके पीछे की जो सबसे बड़ी वज़ा है वो है इस सम्मिट का मकसद जिससे साओधी अरब को एतराज है इस सम्मिट का मकसद है साओधी के नेत्रित वाले और्गनाईजेशन ऑफ इस्लामिक को ओपरेशन का विकल्प तयार करना और साओधी का तो मुस्लिम वर्ल्ड में दबदबा रहा है और वो सीधे तोर पर इस सम्मिट को खुद की बाच्शाहत को चुनौती के रूप में देख रहा है तो फिर भला साओधी अरब इस सम्मिट में पाकिस्तान के जाने से नाराज क्यों नहीं होता तो पाक पीम पहुँचे साओधी अरब और बना दिया इमरान खान पर दबाव और फिर इमरान खान ने साओधी अरब से रिष्टे ना बिगाड़ने के मकसद से बड़ा फैसला लिया और मलेशा के सम्मिट में शामिल होने से इंकार कर दिया दरसल अभी हाली में मलेशा के पीम महतिर मुहमद ने एक बयान दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कुआल अलंपूर सम्मिट से मुस्लिम देशों का नया युग शुरू होगा ये संगठन OIC की जगे लेगा जो मुस्लिम देशों के हिच साधने में पूरी तरह विफल रहा है जो कि सीधे तोर पर साओधी अरब को चुनौती थी क्यूंकि OIC साओधी अरब की ही देखरेक में काम करता है माना जारा था कि पाकिस्तान, मलेशिया, तुर्की के बाद अब इरान भी इस समिट का हिस्सा होगा मलेशिया IPM के इस बयान से साओधी अरब, UAE और बहरीन खासे नाराज दिखे थे इन देशों ने इस समिट को अपने प्रभुत्व के लिए चुनौती माना था लेकिन पीएम इमरान खान तो मुस्लिम वर्ल्ड का नेता बनना चाहा रहे थे ये उनके इसी साल सितंबर में सैयुक तुराष्ट महासभा में दिये भाशन से ही साफ जाहिर हो गया था UNGA में बैठक से इतर इमरान ने ही तो तुर्की और मलीशिया के साथ मिलकर मुस्लिमों के लिए इंटरनाशनल टीवी चानल बनाने की बात कही थी जिस पर भी साओधी अरब नाराज हुआ था और यही बज़ा थी जो साओधी अरब ने UNGA में शामिल होने के लिए जो प्लेन इमरान खान को दिया था उसे ततकाल वापस बुला लिया था अब मुस्लिम वर्ल का बॉस बनने की ललग जब इमरान खान पर इसकदर सवाध थी ऐसे में उनको पता चले कि साओधी अरब नाराज है तो वो पहुच गए रियाद जहां साओधी प्रिंस ने उन्हें साफ कर दिया कि वो कुआल अलंपुर समिट में इमरान खान के हिसा लेने और उनके चीफ केस्ट बनने से खुश नहीं है और साओधी अरब जैसे देश से संबंध खराब होने के डर ने इमरान खान को और डरा दिया और उन्होंने अपना फैसला बदा दिया इमरान खान के विशेश सलहकार फिर्दौस आशिक अवान ने कहा प्रुधान वंतुरी ने कुआल अलंपुर समिट में न जाने का फैसला राश्ट्रिय हितों को उध्यान में रखते हुए लिया है पता दे कि मलेशिया के कुआल अलंपुर में 18 दिसंबर से 21 दिसंबर तक एक समिट का आयूजन किया जाना है जिसे मुस्लिम वर्ल्ड में एक नाइब पावर सिंटर को बनाने की कोशिश के तौर पर देखा जा रहा है समिट में पाकिस्तान के अलावा तुर्की, कतर और इरान के नेता भी हिस्सा लेने वाले थे इसमें 52 देशों के 450 नेताओं, स्कॉलरों, मौलानाओं और विचारकों के भी हिस्सा लेने की उमीद है अब देखने दिल्चस्पोगा कि जब पाकिस्तान के PM ने सम्मिट का हिस्सा बनने से इंकार कर दिया है तो फिर अब कौन इस सम्मिट में हिस्सा लेता है और कैसे ये सम्मिट OIC के लिए एक चुनोती बन पाती है